नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास बारह की chemistry का एक chapter जिसका नाम है upsa sanyojak Yogik. दोस्तों बता दें कि chemistry में ये आठवां chapter है या आठवीं यूनिट है। chemistry में अगर आपको लेसन अलग दिया रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये 2022-23 के सिलेबस के हिसाब से chapter नंबर आठ है या यूनिट नंबर आठ है, जिसका नाम है coordination compound या upsa sanyojak Yogik. दोस्तों बता दें कि क्लास बारह के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपका बोर्ड एग्जाम आपके करीब आने वाला है और आप सोच रहे होंगे कि कैसे एक एक चीज़ों को तैयार किया जाए, ठीक है। तो उसी के लिए हम आपकी थोड़ी सी मदद के लिए यह आपको टेक्निक बताने जा रहे हैं, जिससे कि आप इन सभी upsa sanyojak yougiko का iupac नाम लिख सकते हैं। दोस्तों बता दें कि यह chapter इतना इंपॉर्टेंट है कि ये छोटा ही chapter है, लेकिन इसमें से छह नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। और छह नंबर का क्वेश्चन आपसे कहाँ से पूछा जाएगा? देखिए छह में से चार नंबर का क्वेश्चन तो इसी में से केवल पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, आखिर ये क्या है, ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, उसको हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। दोस्तों बता दें कि देखिए यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं उसको कहते हैं upsa sanyojak Yogik, ठीक है, या इसको कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कह सकते हैं, ठीक है। इसको संकर यौगिक भी कहते हैं, इसे संकुल भी कहते हैं, ठीक है। दोस्तों बता दें कि यहाँ पे आप जो कुछ भी देख पा रहे हैं ना, वो सिर्फ इतना है, ठीक है, सिर्फ इतना है, ठीक है। आप समझने की कोशिश करिए, पूरे chapter को हम लोग एकदम बारीकी से समझने की कोशिश करेंगे और आज के बाद इस वीडियो के बाद आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, कुछ भी कंफ्यूजन नहीं बचेगी upsa sanyojak Yogik से संबंधित। देखिए आप जो कुछ भी यहाँ पर देख पा रहे हैं ना, वो सिर्फ इतना है, ठीक है। अब इतना कैसे है, देखिए एक यहाँ पर आपको इस पूरे यौगिक में एक आपको मेटल मिलेगा। मेटल मतलब धातु, जिसको कहते हैं केंद्रीय धातु आयन, ठीक है, केंद्रीय धातु आयन। ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, जितने भी मिनट की वीडियो होगी इसमें मैं आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कराने वाला हूं। देखिए यम मतलब होता है मेटल्स, ठीक है, और पूरा यहाँ पर जितना सब कुछ दिख रहा है, ठीक है, उसमें एक चीज आपको तो मिलेगी ही मिलेगी, वो क्या रहेगा, यम रहेगा। यम मतलब मेटल। और मैं आपको बता दूं कि यम यहाँ पे क्या हो सकता है, जैसे देखिए शक्ति, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, ferrous, cobalt, nickel, copper, zinc. एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। दोस्तों यम के जगह पर इतने लोग मिलेंगे, यह ज्यादा से ज्यादा चांस है, ठीक है। इसके बाद ये कहां से आ गया, ये कहां से आ गया, तो ये डी ब्लॉक के तत्व हैं। दोस्तों जब आप पीरियोडिक टेबल पढ़ते हैं ना, तो आपको चार ब्लॉक मिलते हैं, S block, P block, D block और एफ ब्लॉक, ठीक है। उसमें से जो डी ब्लॉक आता है उसमें पहली जो डी सीरीज होती है, ठीक है, जिसको थ्री डी सीरीज के तत्व कहते हैं। थ्री डी सीरीज के तत्व scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, ferrous या आयरन, कोबाल्ट, निकिल, कॉपर या तांबा, जिंक, ठीक है, ये दस धातुएं हैं। सबसे ज्यादा से ज्यादा चांस यही है कि ये दस धातुएं आपको मिल जाएंगी। अब आप जरा इनको खोजने की, की कोशिश कीजिए कहाँ है ये। जैसे देखिए इस पूरे में जो एक बार मेटल के जगह पे है वो कौन है, निकिल है। देखिए ये निकिल मिल गया, ठीक है। इसमें देखिए ये प्लेटिनम है, प्लेटिनम इसमें नहीं दिख रहा है क्योंकि ये थ्री डी सीरीज के तत्व हैं। जो डी ब्लॉक के तत्व होते हैं वो तीन श्रेणियों में होते हैं, three D, four D, five D में, ठीक है। अब देखिए ये थ्री डी के हैं केवल, तो यहाँ पर जो प्लेटिनम है ना वो भी डी ब्लॉक का है, हो सकता है कि फोर डी सीरीज में होगी या फाइव डी सीरीज में होगी, ठीक है। तो उस तरह से यहाँ पर देखिए ये भी है, इसको क्या पढ़ेंगे, ये upsa sanyojak Yogik है। अभी जब इसका iupac नाम लिखना आप जान जाएंगे तब आप इसको पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, पूरा आपको यहां से यहां तक पढ़ना पड़ेगा, यानी कि उसका iupac नाम आपको पढ़ना पड़ेगा। ये देखिए फेरस, फेरस मतलब आयरन, आयरन कहाँ है आपको मिल रहा है, देखिए यहाँ पे, ये भी डी ब्लॉक का तत्व है, ठीक है। यहाँ पर कौन है, निकिल है, निकिल आप देख पा रहे होंगे निकिल भी। यहाँ पे देखिए कोबाल्ट है केवल, यहाँ जो भी एक बार रहेगा ना, जो भी इसमें एक बार रहेगा वही क्या रहेगा, वही यहाँ पर केंद्रीय धातु आयन का काम करेगा या मेटल रहेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए दो लोग एक बार हैं, क्लोरीन भी है कोबाल्ट भी है। तो क्लोरीन आप जान रहे हैं, क्लोरीन डी ब्लॉक का नहीं है, पी ब्लॉक का है। तो यहाँ पर कोबाल्ट है, जो कि कोबाल्ट यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है। ये कोबाल्ट क्या है, धातु है। ये धातुओं को जानना बहुत जरूरी है, क्यों? क्योंकि जब iupac नाम लिखेंगे ना तो वहां पर धातुओं की ऑक्सीकरण संख्या लिखनी पड़ती है, ठीक है। यानी सबसे पहले आप यम को देखिए, यम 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 कौन है उसको पहचानिए, क्योंकि उसी की ऑक्सीकरण संख्या आपको निकालना है। जब आप ऑक्सीकरण संख्या निकल जाएगी ना तभी आप iupac नाम लिख सकते हैं और तभी आपका iupac नाम सही भी होगा, ठीक है। इसलिए बहुत जरूरी जानना। यहाँ पर देखिए क्रोमियम, क्रोमियम है, क्रोमियम यहाँ पर है, ठीक है, चौबीस नंबर का। अब देखिए यहाँ पे के थ्री है, ये अकेले नहीं है, जो अकेले रहेगा वही धातु रहेगा। ये देखिए तीन बार है, ये छह बार है, ठीक है, ये अकेले है। यफी, यफी कहाँ है, यहाँ है, देखिए, ठीक है। एजी, एजी, एजी यहाँ पे नहीं दिख रहा है, ठीक है, मतलब वो भी डी ब्लॉक का है लेकिन यहाँ पे नहीं दिख रहा है। मैं आपसे बोला हूं कि ज्यादा से ज्यादा आपको ये दिखेंगे, ठीक है। ये थ्री डी श्रेणी के तत्व हैं और फोर डी और फाइव डी श्रेणी के भी तत्व बाकी हैं, उनमें से भी कभी-कभी आ जाते हैं, ठीक है, लेकिन जब भी आएगा वो डी ब्लॉक का ही रहेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर एजी है, एजी का 47 नंबर होता है, परमाणु क्रमांक होता है, ठीक है, यानी कि 47 इलेक्ट्रॉन इसमें पाए जाते हैं, तो वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। कोबाल्ट, कोबाल्ट देखिए कहाँ है, यहाँ है, यानी कि यहाँ पर कोई भी रहेगा ना वो अकेले जो है उसको आप पहचानिए और उसकी ऑक्सीकरण संख्या सबसे पहले निकालिए, ठीक है। ये बात तो हो गई। अब देखिए आपको जो यहाँ पे दिख रहा है सीओ चार बार, ठीक है, पूरे इस upsahsanyojak Yogik में निकल दिख रहा है, सीओ चार बार दिख रहा है। जो सीओ है ना वो क्या है, वो एल है, एल फॉर होता है लिगेंड। क्या होता है दोस्तों, लिगेंड होता है। अब देखिए ये लिगेंड कितना करामाती है, लिगेंड, इसको सिंपली ऐसे लिगेंड हिंदी में भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए लिगेंड को जानना भी बहुत जरूरी है आपको। आप मेटल के बारे में जान गए, ठीक है, मेटल के बारे में जान गए और इसके साथ जो रहता है वो लिगेंड रहता है। कभी-कभी एक ही लिगेंड रहेगा, एक ही लिगेंड रहेगा, यहाँ पे एक लिख सकते हैं, और कभी-कभी दूसरा भी लिगेंड रहेगा, यहाँ पे ये दूसरा लिगेंड हो गया, इसको टू कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर देखिए कितना लिगेंड है, एक ही है, मतलब एक लिगेंड है, कितनी बार है, चार बार है, एक ही लिगेंड है, एक ही लिगेंड है, चार बार है। यहाँ पर देखिए एक लिगेंड ये है, दूसरा लिगेंड ये है, ये लिगेंड कितनी बार है, दो बार, ये लिगेंड कितनी बार है, दो बार, यानी कुल यहाँ पे कितने लिगेंड हो गए, चार लिगेंड हो गए, दो ये, दो ये, चार लिगेंड हो गए, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर एक ही लिगेंड है लेकिन कितनी बार है, छह बार है, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक ही लिगेंड है लेकिन कितनी बार है, छह बार है। यहाँ पर देखिए दो लिगेंड आ गए, ये दो बार है, ये चार बार है, ठीक है। यहाँ पर देखिए कितने लिगेंड है, एक यहाँ है, एक यहाँ है, दो लिगेंड है, लेकिन ये पांच बार है, ये पांच बार है और ये अकेले है, यानी कुल लिगेंड कितनी बार हो गए, छह बार हो गए। यहाँ पर देखिए ये लिगेंड तीन बार है, ये लिगेंड तीन बार है, ठीक है। और ये देखिए क्या कर रहा है, ये भी सपोर्ट में काम कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे कुल लिगेंड कितने बार हो गए, छह बार हो गए, ठीक है। ये बाहर से इलेक्ट्रॉनों की सप्लाई करता है, इसलिए इसको लिगेंड आप नहीं कर सकते, ठीक है। यहाँ देखिए कितने लिगेंड हैं, एक ही लिगेंड है लेकिन कितनी बार है, छह बार है। यहाँ पर देखिए कितने लिगेंड है, दो लिगेंड यहाँ, दो लिगेंड यहाँ, यानी कि कुल मिला के दो एजी के साथ चार लिगेंड है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दो लिगेंड, मतलब दो बार ये क्लोरीन है, एक लिगेंड ये हुआ, एक लिगेंड ये हुआ, ये दो बार है, ये भी दो बार है, ठीक है। ये लिगेंड आपको जानना बहुत जरूरी है, क्यों जरूरी है ये देखिए। अब आपको जैसे चाहिए लिगेंसी या उपसहसंयोजक संख्या चाहिए, देखिए ध्यान से समझिएगा, उपसहसंयोजन संख्या या संयोजक संख्या, ठीक है। अगर आपको ये देखना है, कभी-कभी आपसे ना पूछ देता है कि बताइए इस पूरे यौगिक में जो मेटल है यानी कि केंद्रीय धातु आयन है उसकी उपसहसंयोजन संख्या बताइए, तो आपको क्या करना पड़ता है, ध्यान से समझिए। यह जो केंद्रीय धातु आयन है ये कितने लिगेंडों के साथ उपसहसंयोजक बंध बनाया है, ठीक है। जितने लिगेंडों के साथ उपसहसंयोजक बंध बनाएगा वही संख्या क्या कहलाती है, उपसहसंयोजन संख्या कहलाती है, ठीक है। जैसे अगर यहां पर पूछा जाए आपसे कि यहां पर बताइए जो इसमें जो केंद्रीय धातु आयन है कोबाल्ट है उसकी उपसहसंयोजन संख्या कितना है या कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, तो इसके लिए आपको ये देखना पड़ेगा कि इसके साथ कुल कितने लिगेंड हैं, ठीक है, कुल कितने लिगेंड उसमें हैं, ठीक है। और जितने लिगेंड रहेंगे उतना बंध बनाएंगे, जब उतना बंध बनाएंगे तो वही संख्या क्या कहलाएगी, उपसहसंयोजन संख्या। यानी किसी भी, किसी भी upsa sanyojak Yogik में केंद्रीय धातु आयन जितने लिगेंडों के साथ उपसहसंयोजक बंध बनाता है उसकी संख्या को क्या कहेंगे, उपसहसंयोजन संख्या कहेंगे, ठीक है। तो ये लिगेंड इसलिए जरूरी है। दूसरी बात है लिगेंड क्यों जरूरी है, लिगेंड जानना क्यों जरूरी है, मतलब हर लिगेंड की अपनी अलग-अलग ऑक्सीकरण संख्या होती है, ठीक है। क्यों ये ऑक्सीकरण संख्या क्यों जरूरी है, क्योंकि जब आप इसका iupac नाम लिखने जाएंगे ना तो आपको जो केंद्रीय धातु आयन रहेगा ना उसकी ऑक्सीकरण संख्या भी आपको iupac नाम में लिखनी पड़ती है। तो वो ऑक्सीकरण संख्या कब निकालेंगे आप, जब आपको लिगेंड की ऑक्सीकरण संख्या मालूम रहेगी। तो जैसे आइए देखते हैं थोड़ा सा, यहां पर देखिए जो सीओ है, इस सीओ लिगेंड, ये सीओ लिगेंड कितनी बार है, चार बार है, लेकिन इस सीओ की अपनी ऑक्सीकरण संख्या रहेगी। सीओ की ऑक्सीकरण संख्या कितनी रहती है, जीरो रहती है। लिखते जाइएगा थोड़ा, ये दोनों ही कैपिटल रहते हैं, ठीक ना। सी ओ, अगर ओ स्मॉल लिखेंगे ना तो कोबाल्ट हो जाएगा, ठीक है, डी ब्लॉक का तो वो धातु होता है। और ये सी ओ जो होता है वो लिगेंड होता है। इस सी ओ लिगेंड की कितनी ऑक्सीकरण संख्या होगी, जीरो होगी, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए यहाँ पर देखिए एन एच थ्री है, एन एच थ्री की ऑक्सीकरण संख्या कितनी रहेगी, एन एच थ्री ये क्या है, ये लिगेंड है, लिगेंड की ऑक्सीकरण संख्या कितनी हो जाएगी, जीरो, ठीक है। यहाँ देखिए सी एल है, सी एल लिगेंड की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है, माइनस वन होती है, ठीक है। यहाँ बराबर करते जाइए नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। यहाँ देखिए सी एन है, सी एन की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होगी, माइनस एक होती है। ये आपको लिखवाया गया होगा। मैं देखिए, मैं मेरे पास कम समय है और मैं सोचता हूं कि कम समय में आपको ज़्यादा दे पाऊं, ठीक है, तो इसलिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को अपने स्कूल में कॉलेज में पढ़े होंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं शॉर्ट वे में आपको ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर रहा हूँ समझाने की, ठीक है। यहाँ देखिए H two O, H two O की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है, एच टू ओ क्या है यहाँ पे, लिगेंड है, एच टू ओ की ऑक्सीकरण संख्या जीरो होती है। सी एल की हो गया, N S three, N S three का हो गया जीरो होता है। यहाँ पर देखिए एच टू ओ है, एन एच थ्री है, यहाँ सी एल है, सी एल की ऑक्सीकरण संख्या माइनस एक, ठीक है। यहाँ सी एन हो गया, एन एच थ्री हो गया, सी एन हो गया, ई एन, ई एन की जीरो होती है, अरे सॉरी ई एन की एक, ई एन की दो होती है, दो ई एन है ना तो चार हो जाएगी, ध्यान दीजिएगा। लेकिन ये क्या है, ये चार क्या है, ये लिगेंसी है, मतलब यह लिगेंड एक बार अगर रहेगा ना तो दो बंध बनाएगा, याद रखिएगा। यहां पर ये जो ऑक्सीकरण संख्या है ना वो जीरो है, लेकिन ध्यान जरा सा दीजिएगा कि इसका पूरा नाम होता है एथिलीन डाइएमीन। क्या होता है, एथिलीन डाइएमीन या एथेन वन टू डाइएमीन होता है, ठीक है, पूरा नाम आईयूपीएसी में, ठीक है। यह एथिलीन डाइएमीन अगर एक बार रहेगा ना तो ये दो बंध बनाता है, याद रखिएगा। अगर पूछा जाए एक एथिलीन डाइएमीन कितना उपसहसंयोजक बंध बनाता है केंद्रीय धातु के साथ, तो दो बनाएगा। यानी कि अगर यहाँ पे ई एन रहेगा और यहाँ पे मेटल रहेगा ना, तो इस मेटल के साथ यह ई एन या एथिलीन डाइएमीन क्या करेगा, दो बंध बनाएगा। तो यहाँ पे उपसहसंयोजक संख्या कितनी होगी, दो होगी, और इसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है, जीरो होती है, याद रखिएगा। अब देखिए, तो इस तरह से आप समझ गए होंगे, ठीक है। आगे आइए देखते हैं आगे की चीजें। अब देखिए ये ऑक्सीकरण संख्या आपको मिल गई और ये लिगेंड मिल गया कि लिगेंड क्या होता है, और लिगेंड के हिसाब से जितना उपसहसंयोजक बंध बनेगा उसको क्या कहेंगे, उपसहसंयोजक संख्या कहेंगे। तो आइए थोड़ा सा अब देखते हैं कि आईयूपीएसी नाम लिखते समय किसको पहले लिखते हैं, ठीक है। लेकिन देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें ऑक्सीकरण संख्या निकालेंगे। चलिए एक ऑक्सीकरण संख्या निकाल के हम लोग देख लेते हैं। थोड़ा सा देखिए इसमें ऑक्सीकरण संख्या निकालना है, मान लीजिए निकिल है और सीओ है, ये चार बार है, और इसमें जो आपको केंद्रीय धातु है यानी कि यम जो है वो निकिल है, निकिल है, और जो लिगेंड है एल वन वो सीओ है, ठीक है। तो इसमें आपको किसकी ऑक्सीकरण संख्या निकालना पड़ेगा, निकिल की। निकिल की ऑक्सीकरण संख्या कितनी होती है, मान लीजिए यक्स होती है, ठीक है। और यक्स में यक्स के साथ कौन है, ये है सीओ है, यानी निकिल की ऑक्सीकरण संख्या और इसकी ऑक्सीकरण संख्या दोनों जोड़ दीजिए, जोड़ेंगे। निकिल की ऑक्सीकरण संख्या मान लीजिए कितनी होती है, यक्स होती है। सीओ की ऑक्सीकरण संख्या भी जोड़ना है, सीओ की ऑक्सीकरण संख्या आपको मालूम रहनी चाहिए जीरो होती है। तो यक्स इसकी हो गई, इसकी जीरो हो गई, और ये जीरो कितनी बार, चार बार, यानी कि एक अगर सीओ रहेगा तो जीरो होगी, और ये सीओ चार बार है तो चार बार सीओ की कितनी हो जाएगी, जीरो। यानी यहाँ पे करेंगे चार गुणे जीरो, यानी सीओ की जीरो और ये चार बार है तो चार से गुणा कर देंगे जीरो में, ठीक है। अब ये हो गया, ये हो गया, दोनों की ऑक्सीकरण संख्या होने के बाद इस पूरे ब्रैकेट को देखेंगे, इस पूरे ब्रैकेट के ऊपर कितना है, यहाँ पे जीरो हो सकता है, जीरो रहेगा तो नहीं लिखा रहेगा, प्लस हो सकता है, दो प्लस हो सकता है, तीन माइनस हो सकता है, मतलब जितना भी यहाँ पे दिखेगा उतना बराबर के बाद लिख देंगे, नहीं दिखेगा तो जीरो लिखेंगे, नहीं दिखेगा तो जीरो लिखेंगे, ठीक है। ये हो गया आपका। अब यक्स की वैल्यू निकालिए, यक्स बराबर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, यानी यक्स क्या है, यक्स ऑक्सीकरण संख्या है, किसकी है, निकिल की। निकिल की ऑक्सीकरण संख्या कितनी आ गई, जीरो आ गई। अब इस ऑक्सीकरण संख्या से आप कैसे iupac नाम लिखेंगे, देखिए नाम मैं लिख दे रहा हूं लेकिन नाम लिखने का तरीका होता है उसको बाद में बता रहा हूं, ठीक है। देखिए सबसे पहले इसमें जो लिगेंड रहेगा उसका नाम लिखते हैं, ठीक है। सबसे पहले जब iupac नाम लिखने जाते हैं तो सबसे पहले लिगेंड का नाम लिखते हैं और उसके पहले यह लिगेंड जितनी बार है उसका नाम लिखते हैं। जिससे अगर एक बार कोई चीज है तो छोड़ देते हैं, नहीं लिखते हैं। अगर लिखना है तो मोनो लिख सकते हैं। दो बार कोई चीज है तो डाई लिखते हैं, ठीक है। तीन बार अगर कोई चीज है तो ट्राई लिखते हैं, ठीक है। चार बार कोई चीज है तो टेट्रा लिखते हैं, क्या लिखेंगे, टेट्रा। पांच बार कोई चीज है तो पेंटा लिखेंगे, ठीक है। और छह बार कोई चीज है तो हेक्सा लिखेंगे, ध्यान दीजिएगा। और सात बार अगर कोई चीज है तो हेप्टा लिखेंगे, क्या लिखेंगे, हेप्टा। आठ बार है तो आक्टा लिखेंगे। और मुझे नहीं लगता कि अब इससे ज्यादा आपको मिलेगा, ठीक है। अगर मिलेगा तो आगे भी है, गिनती है। जैसे अब देखिए वन टू बच्चों को सिखाते हैं ना बचपन में, उसी तरह आपको सीखना चाहिए chemistry में। जब आप iupac नाम लिखने जाएंगे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का तो आपको आना चाहिए mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, octa, ठीक है, इस तरह से। अब देखिए यहाँ पे ये फिर से सुनिए, iupac नाम लिखने जाते हैं तो क्या करते हैं, सबसे पहले लिगेंड का नाम लिखते हैं और उसके भी पहले वो कितनी बार है उसको लिखते हैं। यानी यहाँ पे लिगेंड कौन है, सीओ है, वो कितनी बार है, चार बार है, तो चार बार के लिए लिखेंगे टेट्रा। क्या लिखेंगे, टेट्रा। मतलब सबसे पहले लिगेंड की संख्या लिखेंगे, फिर उसके बाद लिगेंड को लिखेंगे। लिगेंड का क्या नाम है, कार्बोनिल। इस लिगेंड का नाम होगा कार्बोनिल, ये भी आपको सीखना है। इस लिगेंड का नाम होगा एमीन, यानी कि ए से शुरू होता है, और ए से है कि बी से है कि सी से, ये भी जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर दो या दो से अधिक लिगेंड आ जाते हैं तो सबसे पहले जो ए बी सी डी में पहले आएगा ना अक्षर, उसका नाम लिखते हैं, मतलब उस लिगेंड का नाम। जैसे देखिए यहां पर एक लिगेंड ये है एच टू ओ, एक लिगेंड ये है सी एल, ठीक है, क्लोरीन। सबसे पहले देखिए इसका iupac नाम लिखते समय क्या लिखते हैं, एक्वा, यानी इस लिगेंड का अपना नाम होता है, एच टू ओ का नाम होता है, क्या होता है, एक्वा। जहां भी एच टू ओ आता है iupac नाम लिखना है तो आपको एच टू ओ के लिए क्या लिखना पड़ेगा, एक्वा। और ये है क्लोरीन, यानी क्लोरीन जब लिखाएगा वहां पे तो क्लोराइडो लिखाएगा, क्या लिखाएगा, क्लोराइडो। और ये क्या लिखाएगा, एक्वा। तो एक्वा ए से शुरू होगा और क्लोराइडो सी से शुरू होगा। तो सबसे पहले यहां पे किस लिगेंड का नाम लिखेंगे, इसका लिखेंगे, यानी एक्वा। क्यों लिखेंगे, क्योंकि ए बी सी डी में ए पहले आएगा और इस लिगेंड का नाम बाद में लिखेंगे, ठीक है, बाद में फिर इसका नाम लिखेंगे, ठीक है। और इन लिगेंडों का नाम लिखने के पहले इनकी संख्या भी लिखेंगे, यानी टेट्रा एक्वा, डाइक्लोराइडो और फिर निकलेट, ठीक है। निकलेट और निकलेट के बाद कितना उस पर धनावेश या ऋणावेश आ रहा है या कितनी उसकी ऑक्सीकरण संख्या, उसको ब्रैकेट में लिखना है, ठीक है, तब उसका iupac नाम पूरा होगा, इसलिए जरूरी है। तो देखिए इसका iupac नाम फिर से टेट्रा और फिर इसका नाम लिखेंगे, यानी इसका, इस लिगेंड का क्या नाम है, कार्बोनिल। आप लिखिएगा, नहीं लिखेंगे तो मैं बाद में बताऊंगा आपको। टेट्रा कार्बोनिल, ठीक है। और क्या करते हैं, अगर दो लिगेंड है ना तो दोनों लिगेंडों का नाम पहले लिखते हैं, चार लिगेंड रहे तो चारों का लिखेंगे पहले, ठीक है। यहाँ देखिए इस लिगेंड का नाम टेट्रा हो गया और ये क्या है, कार्बोनिल है, कार्बोनिल हो गया। अब यहाँ पे कोई और लिगेंड नहीं बच रहा है, अब इसका नाम लिखेंगे निकिल, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, ये एक बार निकिल लिखाएगा, एक बार निकिलेट लिखाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक बार फेरम लिखाएगा, एक बार फेरेट लिखाएगा, ठीक है। वो मैं आपको बताने वाला हूं कब। इसका नाम एक बार प्लेटिनम लिखाएगा, एक बार प्लेटिनेट लिखाएगा। इसका नाम एक बार निकिल लिखाएगा, एक बार निकिलेट लिखाएगा। इसका नाम एक बार क्रोमियम लिखाएगा, एक बार क्रोमेट लिखाएगा, ठीक है। इसका नाम एक बार कोबाल्ट लिखाएगा, एक बार कोबाल्टेट लिखाएगा। क्यों लिखाएगा, आइए इसमें समझते हैं। अगर इस लिगेंड के साथ, सॉरी, इस केंद्रीय धातु के साथ, इस धातु के साथ जो लिगेंड है अगर वो जीरो वाला है, यानी इसके साथ अगर कोई लिगेंड है और उसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी है, जीरो है, यानी कोबाल्ट हो जाए, एन एच थ्री हो जाए, ठीक है, जिसकी जीरो रहे अगर वो है तो इसका शुद्ध शुद्ध नाम लिखाएगा निकिल, ठीक है। और अगर इसके साथ कोई लिगेंड है और उस पर माइनस चार्ज आ रहा है तब इसका नाम निकिलेट लिखाएगा। जैसे देखिए, जैसे देखिए यहां पर क्या है, यहां पर देखिए माइनस है, सी एन पे माइनस होता है, सी एन है, सीएन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस होती है, यानी यहाँ पर एफई के साथ एक ऐसा लिगेंड है जिसकी ऑक्सीकरण संख्या क्या होती है, माइनस में होती है, तब इसका नाम लिखाते समय फेरेट लिखाएगा। क्या लिखाएगा, फेरेट। उसी तरह समझिए यहाँ पे टेट्रा, ये कार्बोनिल हो गया, कार्बोनिल की ऑक्सीकरण संख्या जीरो होती है तो इसका नाम लिखेंगे अब निकिल। क्या लिखेंगे, निकिल, निकिल, ठीक है। अब इसकी ऑक्सीकरण संख्या लिखेंगे ब्रैकेट में जीरो, बस हो गया, इसका पूरा आईयूपीएसी नाम हो गया, ठीक है। फिर से सुनिए इस पूरे का आईयूपीएसी नाम, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा भी जाता है, ठीक है। कभी कभी F E, F E C O four या सी ओ थ्री दे देता है ऐसे, ठीक है, तो आपको इसका भी आईयूपीएसी नाम पूछा जाता है। कुछ भी रहे, फेरम रहे या निकिल रहे या क्रोमियम रहे, कुछ भी रहे। देखिए निकिल और सी ओ फोर अगर है, ठीक है, तो इसको कहेंगे टेट्रा कार्बोनिल निकिल, निकिल, निकिलेट नहीं निकिल, उसके बाद इसका ऑक्सीकरण संख्या हो गया काम, ठीक है। आगे ये दूसरे का लिखते हैं आईयूपीएसी नाम, इसका लिखते हैं, ठीक है, इसका लिखते हैं। सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, केंद्रीय धातु आयन को देखेंगे, कौन है, प्लेटिनम है, यानी धातु को देखेंगे कौन सी इसमें धातु डी ब्लॉक की है और कौन रहती है जो अकेले रहती है। कहीं कहीं दो बार दे देता है अकेले अकेले किसी को, जैसे यहाँ पे देखिए दोनों अकेले अकेले, ये है ये है, तो जहां पर दो लोग अकेले अकेले रहे ना, उसमें देखिए कि डी ब्लॉक का कौन है, कौन पी ब्लॉक का है, जो डी ब्लॉक का रहेगा उसको लीजिए। अगर उसके बाद भी समझ में नहीं आ रहा है तो ये देखिए किसकी संयोजकता ज्यादा होती है, ठीक है, जिसकी संयोजकता ज्यादा रहेगी ना वही क्या रहेगा, डी ब्लॉक करेगा, ठीक है। आगे आइए देखते हैं। अब देखिए इसका नाम मान लीजिए लिखना है, ठीक है, तो इसमें देखिए दो लिगेंड है, एक ये केंद्रीय धातु हो गया, एक ये लिगेंड हो गया, ये एक ये हो गया, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए उपसहसंयोजन संख्या बताइए, तो ये देखिए लिगेंड है, इसकी उपसहसंयोजन संख्या एक होती है, ये दो बार है तो दो हो गई इसकी, और इसकी भी एक उपसहसंयोजक संख्या होती है। हर लिगेंड की अपनी अलग अलग उपसहसंयोजक संख्या होती है, मतलब यह एक उपसहसंयोजक बंध बनाता है, किससे, इससे, तो ये दो बार है तो दोनों लोग दो बनाएंगे, और ये भी एक बनाता है, दो बार है तो दो ये बनाएगा, यानी प्लेटिनम की जो उपसहसंयोजक संख्या है वो कितनी है, चार है, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए इसका नाम लिखना है तो सबसे पहले इसमें दो लिगेंड है, ये लिगेंड है, ये लिगेंड है। इस लिगेंड का नाम एमीन होता है, ए से शुरू होता है। इस लिगेंड का नाम सी से शुरू होता है, क्लोरीन होता है, क्लोराइडो लिखते हैं, ठीक है। अब देखिए ये प्लेटिनम है, तो सबसे पहले इसका नाम लिखते समय क्या लिखेंगे, जो उस लिगेंड का नाम लिखेंगे जो एबीसीडी में पहले आएगा, यानी ये पहले आएगा। तो ये कितनी बार है, डाई, मतलब दो बार है, तो इसका नाम हो गया डाई। अब ये क्या हो गया, एमीन, एमीन क्या हो जाएगा, एमीन, ठीक है। फिर इसका नाम लिखिए डाई क्लोराइडो, क्लोराइडो। और ये देखिए सब स्मॉल में लिखा करिए, ठीक ना, सब स्मॉल में लिखिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए डाई एमीन डाई क्लोराइडो, और फिर ये देखिए प्लेटिनम लिखाएगा कि प्लेटिनेट, अब बात आ गई, ठीक है। अब उसके पहले इसका क्या करेंगे, ऑक्सीकरण संख्या निकालेंगे। तो ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकालेंगे, देखिए एमीन का होता है जीरो, एमीन है दो बार तो एमीन का हो गया जीरो, और ये देखिए क्लोरीन का होता है माइनस, एक सीएल का एक माइनस, तो दो सीएल हो गया, दो सीएल हो गया तो दो माइनस हो जाएगा। अब देखिए जुगाड़ से आप कैसे निकाल सकते हैं, जुगाड़ से आप कैसे उपसहसंयोजक संख्या निकाल सकते हैं, उसको आइए सीखते हैं। यहाँ देखिए ऑक्सीकरण संख्या जीरो, यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा, ये, ये हो गया माइनस दो और ये हो जाएगा प्लस दो। क्यों प्लस दो होगा, क्योंकि इस पूरे ब्रैकेट से लेके यहां तक क्या दिख रहा है, जीरो दिख रहा है, मतलब उसके ऊपर कितना धनावेश ऋणावेश दिख रहा है, कुछ नहीं, कुछ नहीं, मतलब जीरो। और अगर जीरो आ गया यहाँ पे तो इसका जीरो हो गया, इसका माइनस दो हो गया। अब इस माइनस दो में कितना जोड़ दें कि ये पूरा जीरो हो जाए, मतलब इस माइनस दो में अगर आप प्लस दो जोड़ देते हैं तो प्लस दो के बाद ये इस पर पूरा क्या आ जाएगा, धनावेश ऋणावेश जीरो, ठीक है। तो वह प्लस दो जो आएगा वो किसका होगा, प्लेटिनम का होगा, यानी कि प्लेटिनम की ऑक्सीकरण संख्या इसमें कितनी निकल गई, प्लस दो, ठीक है। प्लेटिनम की ऑक्सीकरण संख्या कितनी निकल गई, प्लस दो। अब देखिए ये प्लेटिनम का नाम क्या लिखा है, प्लेटिनम की प्लेटिनेट, तो इसके लिए ये देखना है कि प्लेटिनम के साथ कोई ऐसा लिगेंड तो नहीं है जिसके ऊपर माइनस आता है, है। देखिए ये वाला लिगेंड ऐसा ही है जिसके ऊपर माइनस आता है, तो अगर माइनस वाले लिगेंड आ गए साथ में तब इसका नाम टेढ़ा हो जाता है, मतलब, मतलब प्लेटिनेट लिखेंगे। अब यहां पे लिखिए प्लेटिनेट, क्या लिखेंगे, प्लेटिनेट, और प्लेटिनेट के बाद इसकी ऑक्सीकरण संख्या कितनी, आ, दो, वो भी रोमन में लिखेंगे ऐसे, ठीक है, हो गया बस, ये इसका पूरा आईयूपीएसी नाम हो गया। हिंदी में लिखना, हिंदी में लिखिए di amine di chlorido platinate second, बस, ठीक है। दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर करिए। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, और वीडियो कैसी लगी ये तो जरूर बताइएगा, तभी इसका पार्ट टू आएगा। दोस्तों ये पार्ट वन है, ठीक है, ये पार्ट वन है और इसमें हम लोग बहुत कुछ सीखने की कोशिश किए हैं। अगर नहीं आए तो कोई बात नहीं, फिर आगे अगली वीडियो में फिर सीखेंगे, लेकिन आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कैसी लगी ये वीडियो, ठीक है। दोस्तों बता दें कि ये छह नंबर का क्वेश्चन इससे आने वाला है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा उम्मीद यही है कि चार नंबर का केवल आपसे आईयूपीएसी, आईयूपीएसी नाम पूछा जाएगा, ठीक है। ये इसमें आप जितना भी आपको बताया गया वो कैसा लगा है, आ, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आशा करते हैं ये चीज़ें आप अपने कॉलेज में भी पढ़े होंगे और उसको हम बस केवल मॉडिफाई तरीके से आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, जिससे आपका कॉन्सेप्ट और भी अच्छा हो सके, ठीक है। तो चलिए वीडियो कैसे लगे, वीडियो अच्छी लगे होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए, ठीक है। दोस्तों मिलते हैं इसी तरह कंटेंट के साथ अगली वीडियो में, तब तक आप खुश रहिए, बेस्ट रहिए, मस्त रहिए, आपका दिन शुभ हो।